C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए माहौलियाती साइंस की समई दरसी किताब Aas Pass का सबक 18 ऐसे भी होते हैं घर। सफ़ा नंबर 116। मेरा नाम नसीम है। मैं श्रीनगर में रहता हूँ। कल से हमारे स्कूल में खूब चहल पहल है। ये पूरे सात दिनों तक रहेगी। जानते हो क्यों? हमारे स्कूल में camp जो लगा है। camp में कई जगहों से बच्चे आए हैं। maidan में खेमे लगाकर सबके रहने का इंतज़ाम किया गया है। इस सफ़े पर एक तस्वीर दी गई है, जहाँ कुछ खेमे लगाए गए हैं और खेमों के इर्द-गिर्द पहाड़ और दरख्त हैं। हमने स्कूल को खूब सजाया है। कुछ बच्चों ने कपड़ों की कतरनों से झालर बनाकर उन्हें दरवाज़ों पर लगाया है। कुछ ने बादाम के छिलकों से पोस्टर बनाए हैं। कुछ ने सूखे पत्तों से और लकड़ी के बुरादे से रंगोलियाँ बनाई हैं। mkaan की मुख्तलिफ़ अक़साम दिखाने के लिए कुछ जगहों जैसे श्रीनगर, आसाम, राजस्थान, दिल्ली और पहाड़ी इलाकों की मिसालें दी गई हैं। इन जगहों की आबो हवा और मौसम से अगर बच्चे वाकिफ़ होंगे तो उन मकानों की तामीर और साख्त को समझ पाएँगे। सफ़ा नंबर 117। आज camp का पहला दिन है। हम सब बहुत खुश हैं। सुबह सब बच्चे जमा हुए और ज़मीन पर एक दायरा बनाकर बैठ गए। हर एक ने अपना अपना तारुफ कराया। सबने अपने बारे में बताया कि वो कहाँ रहते हैं और क्या खाना पसंद करते हैं। बच्चे अपने साथ अपने घर और ख़ानदान के अफराद की तस्वीरें भी लाए हैं। बारी बारी से सब बच्चों ने अपने घरों के बारे में भी बताया। सबसे पहले भूपेन के ग्रुप की बारी आई। भूपेन ने अपना नाम बताया और कहा, इस सफ़े पर भूपेन की तस्वीर दी गई है और भूपेन के घर का नक्शा भी दिखाया गया है। मैं असम के गांव मोलन से आया हूँ। हमारे यहाँ बहुत बारिश होती है, इसलिए हमारे घर ज़मीन से तकरीबन 10-12 फीट ऊंचे बने होते हैं।
उन्हें मजबूत बांस के सुतूनों पर बनाते हैं। हमारे घर अंदर से भी लकड़ी के ही बने होते हैं। भूपेन के इलाके में घर बांस के सुतूनों पर क्यों बनाते हैं? सफ़ा नंबर 118 इन मकानों की छतें कैसी होती हैं? उन्हें ऐसा क्यों बनाया जाता है? इन मकानों में अंदर जाने का क्या तरीका है? रात के वक्त इन मकानों की सीढ़ियां हटा देते हैं, क्यों? अब चमेली की बारी थी। उसने कहा, मैं मनाली से आई हूँ। ये एक पहाड़ी इलाका है। हमारे यहाँ भी बारिश बहुत होती है और बर्फ भी बहुत पड़ती है। जब सर्दी ज़्यादा हो जाती है, तब धूप में बैठना बहुत अच्छा लगता है। हमारे मकान पत्थर या लकड़ी से बने होते हैं। सफ़े पर चमेली और उसके घर की तस्वीर दिखाई गई है। सफ़ा नंबर 119 चमेली का घर किस इलाके में है? चमेली और भूपेन के मकानों की छतों में क्या यकसानियत है? ऐसी छतें इन इलाकों में कैसे मदद करती हैं? मिताली और अनुज ने बताया। मिताली और अनुज दिल्ली से आए हैं। उन्होंने सबको दिल्ली की तस्वीरें दिखाईं। एक तस्वीर में ऊंची ऊंची इमारतें देखकर भूपेन बोला, अरे, इतने ऊंचे मकान! उनमें ऊपर तक कैसे चढ़ते हैं? इस सफ़े पर एक तस्वीर दिखाई गई है, जहां कसीर मंजिला इमारतें हैं और सड़क के किनारे कुछ झोपड़ियां मौजूद हैं। इन मकानों को देखो और मालूम करो कि क्या तुम्हारे यहाँ भी ऐसे मकान होते हैं। सफ़ा नंबर 120 कसीर मंजिला मकानों में लोग ऊपर कैसे चढ़ते हैं? दिल्ली हिंदुस्तान की राजधानी यानी दारुल हुकूमत है। दिल्ली और उस जैसे बड़े शहरों में गांव और कस्बों से लोग काम की तलाश में आते हैं। ये लोग अक्सर शहर में ही रह जाते हैं। यहाँ रहने वाले लोग ज़्यादा हैं और जगह कम है। बहुत लोगों के पास मकान होते ही नहीं। उन्हें झुग्गी झोपड़ियों में रहना पड़ता है और कई लोगों के पास वो भी नहीं होते। ऐसे लोग जहां जगह मिल जाए वहीं सो जाते हैं। सड़क पर, फुटपाथ पर, स्टेशन पर, वाकई बड़े शहरों में घर का बहुत बड़ा मसला है। कांशी राम ने बताया, मैं राजस्थान से आया हूँ। हमारे यहाँ बारिश बहुत कम होती है और खूब गर्मी पड़ती है। हम लोग मिट्टी के घरों में रहते हैं। घरों की दीवारें बहुत मोटी होती हैं। उन दीवारों को मिट्टी से लीप पोत कर खूबसूरत बनाया जाता है। छप्पर कांटोदार झाड़ियों के बने होते हैं। इस सफ़े पर कांशी राम और उसके घर की तस्वीर दिखाई गई है। बच्चों से बेघर लोगों के मसाइल के बारे में बातचीत करते वक्त बहुत ज़्यादा हसासियत का मुजाहिरा करने की ज़रूरत होती है। सफ़ा नंबर 121। इसी तरह सभी ने ग्रुप में अपने अपने घरों के बारे में बताया। तारुफ के बाद एक रंगारंग प्रोग्राम हुआ। बच्चों ने तरह तरह के रक्स पेश किए। अपनी अपनी ज़बान में लोकगीत सुनाए। सबने इलायची और बादाम डालकर कहवा पिया। बहुत मज़ा आया। शाम को हम सब डल झील की सैर करने गए। वहाँ हमने हाउस बोट देखी। हम लोग शिकारे में बैठे। कुछ बच्चों ने चप्पू भी चलाया। चारों तरफ़ नीले नीले पहाड़ और दरमियान में चार चिनारी। हाउस बोट दूसरे घरों से मुख्तलिफ़ होते हैं। कैसे? क्या तुम ऐसे घर में रहना पसंद करोगे? क्यों? सफ़ा नंबर 122। तस्वीर देखकर मिलाओ। सफ़े की बाईं जानिब उन घरों के नाम लिखे हैं जिन्हें तस्वीर से मिलान करना है। झोपड़ी, बर्फ़ का घर यानी इग्लू, तंबू, हाउस बोट, कसीर मंजिला इमारत। सफ़ा नंबर 123। तुम्हारा घर किन किन चीज़ों से बना हुआ है? उनके नाम पर सही का निशान लगाओ। घास, मिट्टी, लकड़ी, सीमेंट, कैनवस, लोहा, प्लास्टिक, चूना, बाँस, ईंट, कांच, पत्थर। अपने पड़ोस के मकानों को देखो, वो किन किन चीज़ों से बनाए गए हैं। इन चीज़ों की फहरिस्त बनाओ। यहाँ खाली जगह दी गई है।
मकान जिन चीज़ों से बनाए गए हैं, उनके नमूनों को जमा करो। आओ ईंट बनाएँ। चिकनी मिट्टी को गूंध लो। मिट्टी को खाली माचिस में दबाकर भरो। जब सूख जाए तो उसे निकालो। तुम्हारी छोटी सी ईंट तैयार हो गई। अपनी ईंटों को रंगो, उस पर अपना नाम लिखो। इन सभी ईंटों को मिलाकर एक रंग बिरंगा घर बनाओ। घर की छत को भी सजाओ। मुख्तलिफ़ किस्म के घरों की तस्वीरें जमा करो या उनकी तस्वीरें बनाओ। इन तस्वीरों से एक खूबसूरत चार्ट बनाओ। अपनी क्लास में उसे लगाओ। मकान किन चीज़ों से बनाए जाते हैं? बच्चे मकामी तौर से दस्तयाब चीज़ों को जमा करके बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। इसी के साथ 24 असबाक की किताब Aas Pass का सबक 18 ऐसे भी होते हैं घर, यहीं ख़त्म होता है। सौती ताउन, तलत खान।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.